दोस्तों, अगर आप अपने SBI का नेट बैंकिंग का पासवर्ड भूल गए हैं तो उसको कैसे रिकवर करना है, इसके बारे में हम बात करने वाले हैं। अगर आपके पास लैपटॉप या फिर कंप्यूटर नहीं है तो इस ट्रिक को आप अपने मोबाइल से ज़रिए भी कर सकते हैं, प्रोसेस सेम रहेगी। तो दोस्तों, वीडियो पसंद आए तो चैनल को SUBSCRIBE करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि आपको हमारे जो लेटेस्ट अपडेट्स है वो मिलते रहे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले तो आपको आपके मोबाइल, लैपटॉप या फिर कंप्यूटर में कोई भी ब्राउजर को ओपन कर लेना है। दोस्तों, अगर आप अपने मोबाइल से भी करना चाहते हैं तो इसी ट्रिक से आप उस पर भी कर सकते हैं। तो चलिए मैं क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लेता हूँ और गूगल पर आपको सर्च करना है SBI ऑनलाइन। तो आपके पास SBI ऑनलाइन की जो साइट है वो आपके पास रिडायरेक्ट हो जाएगी। तो यहाँ पर आपको नीचे एक लॉगिन का ऑप्शन मिल जाएगा, तो आपको यहाँ पर सिंपली क्लिक कर देना है और उसके बाद यहाँ पर कंटिन्यू टू लॉगिन कर देना है। तो यहाँ पर यूज़र नेम और पासवर्ड का ऑप्शन शो कर दिया जाएगा। तो हमें पासवर्ड जो है वो रीसेट करना है क्योंकि हम भूल गए हैं। तो उसके लिए हमें यहाँ पर forget user name login password पर क्लिक कर देना है। तो उसके बाद यहाँ पर कुछ इस तरह का यूज़र इंटरफेस आ जाएगा। तो दोस्तों, यहाँ पर से आप forget password करने के अलावा भी बहुत कुछ कर सकते हैं, जैसे कि आप यूज़र नेम वगैरह को भी रिकवर कर सकते हैं। लेकिन हमें पासवर्ड जो है वो करना है रिकवर, तो हम यहाँ पर क्लिक कर लेंगे और यहाँ पर नेक्स्ट पर क्लिक कर देंगे। तो आपके पास कुछ इस तरह का यूज़र इंटरफेस आ जाएगा। तो, तो दोस्तों, सबसे पहले यहाँ पर आप अपना यूज़र नेम एंटर कर देंगे। यूज़र नेम कैरेक्टर्स और नंबर्स का होता है, आपको पता होना चाहिए कि आपका यूज़र नेम क्या है। अगर आपको यूज़र नेम नहीं मालूम है तो उसके रिलेटेड आपको यूट्यूब पर काफ़ी सारे वीडियोस मिल जाएगी कि आप उसको कैसे रिकवर कर सकते हैं। और नीचे यहाँ पर आप अपना जो भी अकाउंट नंबर है बैंक का वो एंटर कर देंगे और नीचे कंट्री का ऑप्शन है तो यहाँ पर से आप सिलेक्ट कर लेंगे इंडिया को। और यहाँ पर आपका बैंक के साथ जो भी रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है उसको आप एंटर कर देंगे। और यहाँ पर आप अपनी डेट ऑफ बर्थ एंटर कर देंगे। जिस तरह बैंक में आपने डॉक्यूमेंट दिया था उसमें जो भी डेट ऑफ बर्थ थी वही आप यहाँ पर डालेंगे। और ये वाला कैप्चा आप यहाँ पर एंटर करके सबमिट पर क्लिक कर देंगे। और आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर एक वन टाइम पासवर्ड यानी कि ओटीपी चला जाएगा, वो आप यहाँ पर एंटर करके यहाँ पर नीचे कंफर्म पर क्लिक कर देंगे। तो दोस्तों, अगर वीडियो से आपका काम हो जाता है तो चैनल को SUBSCRIBE करके बेल आइकन ज़रूर से प्रेस कर लीजिएगा, हमें मोटिवेशन मिलेगा। तो दोस्तों, पासवर्ड को रिकवर करने के लिए आपको वेरिफिकेशन करना होगा। वेरिफिकेशन आप तीन तरीके से कर सकते हैं। सबसे पहला है एटीएम के ज़रिए, दूसरा है प्रोफाइल पासवर्ड के ज़रिए और तीसरा है reset your login password with branch activation, यानी कि तीसरे तरीके में आपको ब्रांच जाना होगा। लेकिन हम यहाँ पर कोई भी ब्रांच पर नहीं जाने वाले हैं, तो हम यहाँ पर एक्टिवेशन करने वाले हैं बाय डेबिट कार्ड। तो मैं सबसे पहले ऑप्शन को सिलेक्ट कर लूँगा और नीचे सबमिट पर क्लिक कर देंगे और कुछ इस तरह का यूजर इंटरफेस आ जाएगा। तो दोस्तों, यहाँ पर से आपको आपका जो एटीएम कार्ड है उसको सिलेक्ट कर लेना है जिसके ऊपर आपने नेट बैंकिंग शुरू किया है। तो यहाँ पर मेरे पास सिर्फ एक ही एटीएम कार्ड है जो कि एक्टिव है, मुझे शो कर रहा है, तो मैं उसको सिलेक्ट कर लूँगा और नीचे कंफर्म पर क्लिक कर देंगे। और यहाँ पर सबसे पहले तो आपका जो एटीएम कार्ड का नंबर है वो आपको शो कर दिया जाएगा। यहाँ पर से आप अपनी एक्सपायरी डेट, एटीएम की एक्सपायरी डेट की जो मंथ है उसको सिलेक्ट कर लेंगे, जो कि आपको एटीएम पर मिल जाएगा। यहाँ पर से आप एक्सपायरी ईयर जो है उसको सिलेक्ट कर लेंगे और यहाँ पर से नीचे आपको आपके कार्ड के ऊपर जिस तरह नाम है बिल्कुल उसी तरह यहाँ पर आपको एंटर कर देना। और दोस्तों ये भी जान लीजिए कि यहाँ पर लिमिटेड कैरेक्टर में ही आपका जो नाम है वो टाइप होगा। तो आपके एटीएम कार्ड पर जिस तरह आपका नेम है उस तरह आप यहाँ पर टाइप करने की कोशिश कीजिए। और लास्ट में जितने भी कैरेक्टर रह जाते हैं, यानी कि जितना भी आपका नाम टाइप होता है उतना ही आप रहने दीजिए, कोई भी दिक्कत नहीं आएगी, आपका पासवर्ड फिर भी रिकवर हो जाएगा। मेरे में भी यही प्रॉब्लम हो रही थी, लेकिन मेरा जो पासवर्ड है वो रिकवर कई बार हो चुका है। और यहाँ पर नीचे आप अपना एटीएम का जो चार अंकों का आपका पिन का नंबर है, पिन है, उसको आप टाइप कर देंगे और यहाँ पर कैप्चा फिल कर देंगे और नीचे प्रोसीड पर क्लिक कर देंगे और आपको बताया जाएगा कार्ड एक्टिवेशन इज सक्सेसफुली. तो दोस्तों उसके बाद नया पासवर्ड क्रिएट करना का ऑप्शन आपको मिल जाएगा। यहाँ पर सबसे पहला ऑप्शन है एंटर न्यू लॉगिन पासवर्ड। तो यहाँ पर आपको अपना लॉगिन पासवर्ड जो है वो नया डाल देना है। तो दोस्तों पासवर्ड क्रिएट करने के रिलेटेड यहाँ पर कुछ इंस्ट्रक्शन दिए गए हैं जो कि हमें जानना जरूरी है। तो पासवर्ड जो है वो मिनिमम एट कैरेक्टर का और मैक्सिमम बीस कैरेक्टर का होना चाहिए। पासवर्ड में कैपिटल अल्फ़ाबेट एक कम से कम होना चाहिए, स्मॉल अल्फ़ाबेट भी एक कम से कम होना चाहिए। और पासवर्ड में स्पेशल कैरेक्टर यानी कि एट द रेट डॉलर वगैरह जो है वो भी कम से कम एक होना चाहिए और पासवर्ड में नंबर्स जो है वो भी कम से कम एक होना चाहिए। तो इन सभी क्राइटेरिया को ध्यान में लेकर आपको अपना नया पासवर्ड जो है वो क्रिएट कर लेना है। फॉर एग्जांपल यहाँ पर आपको डिस्प्ले पर शो हो रहा है उस तरह का एक पासवर्ड जो है वो आपको क्रिएट कर लेना है और नीचे आपको वही password confirm new login password पर भी एंटर कर देना है और यहाँ पर नीचे बाद में आप सबमिट पर क्लिक कर देंगे। अब जैसे ही सबमिट पर क्लिक करेंगे तो आपके पास मैसेज शो कर दिया जाएगा, your login password has been reset successfully. तो दोस्तों कुछ इस तरह आपको अपना पासवर्ड क्रिएट कर लेना है, रीसेट कर लेना है। तो दोस्तों वीडियो पसंद आए तो चैनल को SUBSCRIBE करके बेल आइकन को प्रेस जरूर से कीजिए, क्योंकि मैं ऐसे ही लेटेस्ट वीडियोस जो है वो लाता रहता हूँ। और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक।